नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम जरा ध्यान दीजिए में। जरा ध्यान दीजिए में आज हम मौजूद हैं वार्ड क्रमांक 25 में, जहां से स्थानीय नगरसेविका हैं शिवसेना की माधुरी योगेश भोईर। जानेंगे कि इनका एक साल का रिपोर्ट कार्ड क्या है और इनके वार्ड की जनता क्या कहना चाहेगी अपनी नगरसेविका को लेकर और किस तरह से अपनी नगरसेविका का रिपोर्ट कार्ड जनता बताएगी, कितना विकास कार्य हुआ है इन एक सालों साल में इनके वार्ड का और किस तरह से मूलभूत सुविधाएं इनको मिली है, पानी, गटर, रास्ते, किस तरह से साफ सफाई रखी जाती है वार्ड में, इसका जायजा लेंगे। और हम वार्ड क्रमांक 25 के जानूपाड़ा इलाके में काशीबाई चौल के लोगों के साथ हैं और यहाँ के लोगों से जानेंगे कि आखिर यहाँ पर नगरसेविका किस तरह से काम करती हैं और कितना विकास कार्य एक साल में हुआ है। लेकिन जिस तरीके से अगर हम बात करें, एक तरफ तो जहाँ सरकार ने प्लास्टिक बैन लगाया है, आपको दिखाना चाहेंगे कि ये जो गटर है ये माइनर नाला के नाम से जाना जाता है जानूपाड़ा काशीबाई रहवासी संघ की तरफ से, लेकिन पूरी तरीके से ये चौकअप हो चुका है। एक तरफ तो लोगों में ये भी है कि बारिश आएगी तो लोगों के घरों में पानी जाता है, लेकिन लोगों को भी जागरूक होने की ज़रूरत है। और आपको दिखाना चाहेंगे कि शायद इस नाले की सफाई के लिए भूमि पूजन भी हो चुका है।
आज ही हुआ।
जि, जिस तरीके से आज ही इसका भूमि पूजन हुआ है, काम जारी होगा जल्दी। लेकिन जानेंगे यहाँ के लोगों से कि क्या वास्तव में कितना काम हुआ है और इनकी जो नगरसेविका हैं क्या वो वार्ड में कितनी बार आती हैं। सबसे पहले जानना चाहेंगे आपका नाम?
राजाराम महिरे।
राजा राम जी, जानना चाहेंगे आपके वार्ड में एक साल में कितना विकास हुआ है?
एक साल में देखो पूरा नाली गटारे वैभव नगर, जानूपाड़ा, कांदिवली पूर्व और 25 नंबर वार्ड का विभाग में आता है। अच्छा, इसमें नाली, गटार, आरसीसी पैसेज सबका विकास हुआ है और पानी भी 24 घंटा है इधर, पानी का कुछ तकलीफ नहीं, लाइट है, बाकी है जनरल संडास वो भी बना है और न्यूनतीकरण चल रहा है जनरल संडास का भी।
जनरल संडास आपने कहा, जनरल, जनरल टॉयलेट में अगर सुलभ शौचालय की बात करें तो कई वार्डों में पैसे लेकर जो है लोग यूज करते हैं, क्या यहाँ पर भी पैसे लिया जाता है?
और वैसा तो नहीं है, वैसा नहीं है, वो जनरल संडास वो एक आदमी लगाया रहता है।
आपके वार्ड में कोई समस्या है?
इसमें समस्या खाली इतना ही है कि ये कचरा है, वही कचरा निकलना चाहिए और आज ही उद्घाटन किया वो कचरे का, और ये जो न्यूनतीकरण है ना उसका काम आज नाले, नाली का, ये गटार का सब न्यूनतीकरण और गटार, गटार सफाई का काम चलने वाला है। आज ही उद्घाटन हुआ। योगेश भो, योगेश भोईर आमचे स्थानिक माजी नगरसेवक और उनका धर्मपत्नी स्थानिक नगर सेवक सौ माधुरताई भोईर, इन्होंने और हम लोग साथ में मिलके इधर उद्घाटन किया और दोनों कॉन्ट्रैक्टर भी आए थे, उनको बुलाया, उनको चेतावनी दी गई कि भाई जल्दी से जल्दी काम चालू करो और इधर का हमारा विभाग में किसी को तकलीफ न हो ऐसा काम करो।
तकलीफ ना हो, आपसे जानना चाहेंगे आपके वार्ड में क्या-क्या समस्याएं हैं, क्योंकि जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि कचरों का अंबार लगा हुआ है, ल-, पानी के जो पीने की पाइप है वो इस तरह से चू, चू पानी टपक रहा है उससे, और साफ सफाई के नाम पर कितना काम होता है वार्ड में?
जी सर, पहले बात सबसे पहले आपको धन्यवाद दे दूंगा। अरे ट्वेंटी फोर न्यूज़ ट्वेंटी फोर को, In twenty four, oh sorry, in twenty four को।
in24।
सर समस्या जो है यहाँ पे कचरे की, कचरा का सर कंट्रैक्टर छः महीने के अंतर्गत आते हैं और छः महीने के अंतराल में हमारे नगर सेवक जी पंद्रह पंद्रह दिन में विजिट करते हैं और नगर सेविका जी जो बराबर आते रहती हैं। उसके बाद अभी तो माजी नगर सेवक हो गए हैं योगेश भोईर जी। पाँच साल के अंतराल में चाहे रोड का काम हो, चाहे गटर का काम हो, चाहे नल का कनेक्शन का सर,
अगर इतना काम होता है तो इस तरह से कचरा कैसे यहाँ पर अंबार लगा हुआ है?
अब अभी सर उसके लिए अभी लेबर लगा दिया गया है, उसकी सफाइया जारी है और इसको भी पाँच छः दिन के अंतर्गत करके दे देंगे आपको। और इसके अलावा कहीं देखिए सर, सब आपको clean and neat and clean मिलेगा।
बिल्कुल क्लीन मिलेगा, लेकिन जिस तरीके से अगर हम बात करें तो यहाँ पर जानेंगे लोगों से।
हाँ,
माता जी, हाथ में पाइप लेकर आप जा रही हैं, पानी यहाँ कैसा, पानी कैसा आता है यहाँ पर?
का करी पानी नहीं हमारे।
पीने का पानी बराबर आता है
पीने के तो आता है लेकिन हमारे पास तो पानी नहीं है तो इधर से भाड़ा पानी भरी थे मैं।
भाड़े पे? तो आप लोगों ने कभी अपने नगर सेवक से नहीं कहा कि हमें पानी का कनेक्शन मिलना चाहिए?
हाँ। नगर सेवक कहत हन कि दस पंद्रह जने के लेके आवत पौती लेके तब पास करी।
यहाँ पर कितने देर पानी आता है?
रहता है चौबीसों घंटा पानी रहता है।
पीने लायक पानी साफ सुथरा रहता है?
हाँ पीने वाला।
आपके यहाँ कोई दिक्कत है, कोई समस्या है जो अपनी नगर सेविका से कहेंगी कि ये समस्या दूर हो?
अब समस्या क्या है, यही पानी का है और सब नहीं है, पानी की समस्या है।
पानी की समस्या है,
हाँ ये गटर का है यही थोड़ा मत हाँ।
पानी और गटर की समस्या है। मैडम, आपसे जानना चाहेंगे आपके वार्ड में क्या-क्या समस्याएं हैं? एज ए महिला कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है? क्योंकि देखिए पुरुष वर्ग तो चले जाते हैं बाहर काम पे, ज़्यादातर जो समस्याएं होती हैं वो महिलाओं को झेलनी पड़ती है। क्या-क्या समस्याएं हैं वार्ड में?
देखो समस्या तो कुछ नहीं है, यही नाला साला का है। पानी तो जानूपाड़ा में चौबीस घंटा रहता है। समस्या कुछ रहता तो हमारे योगेश भोईर जो हमेशा खड़ा रहते हैं।
वार्ड में अगर हम बात करें तो साफ सफाई को लेकर स्ट्रीट लाइट की क्या व्यवस्था है? रात को, रात में यहाँ पर अंधेरा रहता है या लाइट जलती है?
नहीं, हमेशा लाइट रहता है चौबीस घंटा। जब से हमारे योगेश भोईर आए हैं तब से हमेशा लाइट रहती है, कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई नहीं है।
कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जब से
अपनी नगर सेविका को कोई सुझाव देंगी कि किस तरह से और काम कितना अच्छा हो कि आपका वार्ड साफ सुथरा हो?
रहेगा ना, करेंगे। हमारे योगेश भोईर तो हमेशा आते हैं, हमेशा नाला अथवा गटर बनवा रहे हैं, पूरा रोड का सब सब सफाई कर रहे हैं।
साफ सफाई कर रहे हैं रोड का, लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर काम का नारियल ज़रूर फोड़ा जाता है, लेकिन कई बार ये देखा जाता है कि ना, नारियल फोड़ने के बावजूद आप जो है यहाँ पर काम रुक जाता है। लेकिन यहाँ पर अगर हम देखें तो ये बद से बदतर है, बद से बदतर हालत है इस ना, माइनर नाले की। लोगों को कहीं ना कहीं ये चीज़ समझना चाहिए।
हम्म।
आपको पता है आपकी नगर सेविका कौन है?
माधुरी भोईर।
माधुरी भोईर। माधुरी भोईर क्या काम की है एक साल में?
हम्म। माधुरी भोईर ने एक साल में बहुत कुछ काम किया, बहुत मतलब एक एक गली में लादी बिठाना पहला काम।
क्या क्या काम है?
दूसरा काम नाला, जो नाला होता है इतना हमारे गंदगी थी ना, सब साफ किया। दूसरी बात ये जो लाइट देख रहे हैं आप, ये हमारे इधर जानूपाड़े में कितने भी नगर सेविका हो गए, किधर भी नहीं थे, वही लाइट बिठाया। पहली बात। दूसरा नाला, ये लाइट का, और ऐसे एक छोटे छोटे घर में भी किसी का कुछ प्रॉब्लम हो जाए, किसी का कोई मर जाए, फिर भी माधुरी भोईर हम लोग को मदद करती है। मतलब कोई काम नहीं कि माधुरी को जो एक, एक बार भी फ़ोन करे ना तो वो तुरंत करती है।
कोई समस्या है आपके वार्ड में?
नहीं नहीं, अभी तो कुछ नहीं। हमारा हमारा एक ही समस्या कि बिल्डर का, और वो भी हमारे माधुरी भोईर करने वाली है। वही बड़ी समस्या थी, वो तो उन्होंने बोला ही है कि इधर तुमको बिल्डिंग मिलेगा। जो अभी पीछे जो ये तो स्मशान भूमि का था, वो भी उन्होंने हटा दिया, नहीं तो हम लोग को कितना तकलीफ होने वाला था, लेकिन वो बड़ा काम वो भी हमने हटा दिया उन्होंने लोगों ने। मुझे कुछ भी होता माधुरी भोईर सब हमारा हमारे इधर काम करती है।
आपके वार्ड में कोई समस्या है?
नहीं नहीं, ऐसी कोई समस्या अभी होगी भी नहीं और आएगी भी नहीं, क्योंकि हाँ हाँ, पानी गटर बिटर सब सब पानी का भी अभी
मूलभूत सुविधाएं मिलती हैं बराबर? पानी, गटर, साफ सफाई। अगर बात की जाए तो बीमारियां बड़ी तेजी से प्रकोप फैल रहा है, ऐसे में धुआं छिड़काव उड़काव हुआ करने वाले आते हैं बीएमसी कर्मचारी?
आते हैं, हाँ वो आते हैं। एक बार फ़ोन किया बस कि वो तुरंत भेजती है, तुरंत भेजती है पाड़े में, तुरंत फ़ोन गया तो तुरंत भेजती है।
आपकी नगर सेविका बराबर काम कर रही हैं?
बराबर कर दिया हम लोगों ने।
एक साल में क्या विकास हुआ है आपके वार्ड में?
हाँ, बहुत सारा विकास हो गया। यहाँ पे गड्ढे थे पूरा, हम लोग चल नहीं सकते, गड्ढे नहीं थे। अब ये पूरा लादीकरण उन्होंने किए कर दिया है। कहाँ पे गड्ढा नहीं अभी यहाँ पे।
कितनी बार आती है नगर सेविका आपके वार्ड में?
हर रोज आती है। कहाँ हम लोग का हम लोग का फ़ोन करते तुरंत भी आते हो, तीन में आ जाते हैं।
लेकिन जिस तरीके से भूमि पूजन, वो कहते हैं कि आज पूजन हुआ है, कार्य का जो है आज उद्घाटन कर दिया गया है। अब देखने वाली बात ये होगी कि यहाँ का जो कचरे का अंबार लगा हुआ है ये कब तक खाली होगा, क्योंकि माइनर नाला पूरी तरीके से चौकअप है। अगर बारिश हुई तो यहाँ पर लोगों के घरों में पानी भर जाएगा। ऐसे में जनता कहीं ना कहीं निराश भी है, लेकिन भर जाता है। यहाँ पर आज जो है भूमि पूजन हो चुका है, काम जल्द ही जल्द शुरू होने का भी दावा किया जा रहा है। यहाँ के लोगों से जानेंगे, क्योंकि रास्ते गटर के काम चालू हैं। आपसे जानना चाहेंगे, यहाँ पर रास्ते बराबर हैं?
नहीं।
नहीं है।
क्या क्या समस्याएं हैं आपके वार्ड में?
बहुत सारी समस्या है।
इधर देखिए, क्या है नाम बताइए यहाँ, क्योंकि दावा किया जा रहा है कि हर समस्या दूर है, पानी यहाँ पर रहता है बराबर, यहाँ पर जो है ब-, लोग बोलते हैं कि स्ट्रीट लाइट है, सुरक्षा व्यवस्था हर चीज़ है। क्या क्या समस्याएं हैं आपके वार्ड में?
बहुत सारी फॉरेस्ट की ज़्यादा से ज़्यादा समस्या है यहाँ पे।
क्यों, क्यों फॉरेस्ट की क्या समस्या है?
यहाँ पे तो सब प्राइवेट लैंड है, लेकिन फॉरेस्ट वाला बोलता है कि सब हमारा जगह है सब।
विकास के नाम पर कितना काम हुआ है एक सालों में?
विकास के नाम पे तो इस इस बार काम तो बहुत सारा दिखाई दे रहा है।
काम दिखाई दे रहा है, काम दिखाई दे रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं लोगों के विकास का जो व्यवधान है, व्यवधान जो है वो ये फॉरेस्ट और प्राइवेट लैंड की वजह से भी रुके हुए हैं, क्योंकि लोगों का कहना है कि प्राइवेट जो है लैंड है तो कहीं फॉरेस्ट लैंड है। ऐसे में तमाम लोगों की जो प्रतिक्रियाएं हैं उनसे जानेंगे और जो यहाँ का पूरा नज़ारा है वो दिखाने की हम पूरी कोशिश करते हैं कि एक साल में क्या नगर सेविका ने कितना काम किया है और यहाँ के लोगों की क्या प्रतिक्रिया है अपने नगर सेवक को लेके। आपसे जानना चाहेंगे, आपकी नगर सेविका कितनी बार आती हैं वार्ड में?
बहुत बार आते हैं।
कभी कब देखे, कब देखे उन्होंने?
मतलब बहुत बार आते हैं।
बहुत बार। क्या समस्या है आपके वार्ड में?
उतना तो मैं नहीं जानती, मैं तो भाड़े।
काम हुआ है सब आपका? पानी, रास्ता, टॉयलेट ये सब बराबर है?
हम्म, हाँ।
है? कोई सुझाव है कि आपकी नगर सेविका कुछ ऐसा डिमांड है आपका कि आपके वार्ड में ये चीज़ होना चाहिए?
नहीं डिमांड नहीं।
नहीं है। बिल्कुल, अगर हम बात करें तो नगर सेविका के लिए लोग कहते हैं, लेकिन पानी जिस तरीके कहते हैं जल ही जीवन है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से नल खोल कर छोड़ दिया गया है। लोगों से एक तरफ ये आह्वान सरकार करती है, हर कोई हर तरफ ये एनजीओ कर रही है कि पानी बचाइए, और यहाँ पर पानी खुला हुआ है। ये किसी जनप्रतिनिधि का काम नहीं है, यहाँ के जो स्थानीय रहवासी हैं उनकी सोच और उनके, उनको जागरूक होना चाहिए कि अगर हम पानी बचाते हैं तो शायद हमें आने वाले समय में पानी की किल्लत से मुखातिब नहीं होना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर लोगों को पानी बहाने में जिस तरह से बह रहा है उसको रोकने के लिए लोगों को जागरूक होने की ज़रूरत है। आपको दिखाना चाहेंगे किस तरह से यहाँ पर रास्ते में, शायद यहाँ पर पानी का भी यही टाइम है, यहाँ पर पानी का जो है लोग पानी, और यहाँ का गटर का जो वाल है वो भी जो है बनाया गया है। नगर सेव जानेंगे कि यहाँ की नगर सेविका से भी हम इस पर पूरी प्रतिक्रिया लेंगे कि वार्ड की जनता ने तो उनका काफ़ी समर्थन भी किया है, लेकिन कुछ चीज़ें यहाँ पर अभी भी बाकी हैं जिसको लेकर काम किया जाता है। जहाँ देश में स्वच्छ भारत अभियान चलाया जा रहा है, ऐसे में वार्ड में साफ सफाई का जायजा हम ले रहे हैं। कहा यह भी जा रहा है कि काम चल रहा है, काम के लिए उद्घाटन हो चुका है, लेकिन यहाँ की जनता को कब इसका लाभ मिलेगा, ये देखने वाली बात होगी। और जानेंगे कि यहाँ के लोगों से क्या कुछ यहाँ पर समस्याएं हैं। एक आपसे जानना चाहेंगे कि यहाँ पर आपके वार्ड में समस्याएं हैं कुछ?
यही पानी का बरसात में बहुत समस्या होता है।
पानी बरसात में लग जाता है,
पूरा इतना घर में भर जाता है।
क्या वजह मानती? कभी नगर सेवक आते हैं आपके वार्ड में?
अब हमको नहीं आते हैं।
आते हैं।
हाँ।
कब देखा है आपने अपने नगर सेवक को?
अभी अभी आते हैं तो कभी कभी देख लेते हैं, नहीं रहते तो नहीं देखते।
कोई समस्या है जिसको लेकर आप अपने नगर सेवक से कहेंगे कि ये चीज़ सही कराइए, ये समस्या है हमारे यहाँ?
कहेंगे जो हमको है समस्या।
क्या है वो बताइए, हमारे माध्यम से हम उनको कहेंगे।
अब यही है बारिश में परेशानी।
बारिश में परेशानी, बिल्कुल ऐसे ही बारिश की परेशानी एक तरफ, जहां इस बार आपको बता दें कि बृहन mumbai महानगर पालिका ने न, नाले और गटर की सफाई के लिए एक महीना पहले ही काम शुरू कर दिया है, उसके टेंडरिंग हो चुके हैं और काम जो है चालू होने के लिए जल्द ही शुरू हो जाएगा नाले की।
हाँ।
ऐसे में लेकिन mumbai करों की जो समस्या होती है, जब बारिश आता है तो वो कहीं ना कहीं भयभीत होते हैं कि पानी वाटर लॉगिंग की समस्या से उनको फेस ना करना पड़े। आपसे जानना चाहेंगे आपके वार्ड में क्या-क्या समस्याएं हैं?
हमारे समस्या है कि डोंगर से पानी आता है तो पूरा इधर मैदान में आता है, फिर ये सामने भरता है तो हमारे घर में आता है, हमारा सामने ही घर है तो पूरा पानी पूरा भर जाता है।
यहाँ की जो नगर सेविका हैं वो कितना काम कर रही हैं? आपने
और जब से नगर सेविका है तब से तो थोड़ा आराम है।
क्या किया उन्होंने अब तक आप लोगों के लिए?
पूरा नाला बनाया हम लोग के, पूरे गटर अच्छे बनाए, फिर पानी का जो सो है वो किया।
यहाँ पर लाइट और ये सब रहता है, स्ट्रीट लाइट वाइट है?
हाँ हाँ, चौबीस घंटा लाइट है।
24 घंटे लाइट है। रास्ते पर लाइट है क्या?
हाँ है।
है।
हाँ,
महिला होने के नाते कितना सुरक्षित महसूस करती हैं?
जब से ताई आई है तब से तो हम सुरक्षित है। सिर्फ हमें हमें सीसीटीवी कैमरे की ज़रूरत है कि जैसे हमारे बच्चे लोग रात को बारह एक बजे आते हैं तो कहीं पे दो चार सीसीटीवी कैमरे लग जाए तो हमें सुरक्षित रहेंगे कि चलो बच्चे लोग आ रहे हैं तो दिख रहे।
बिल्कुल। आपसे आप क्या डिमांड?
हाँ वही जो बोले वही हमारा भी।
कब देखा था आपने अपनी नगर सेविका को?
हम पाँच
हाँ अभी वो आए जब से
वार्ड में कब आती हैं वो, कभी देखा आपने वार्ड में आखिरी बार कब आई थी?
आते हैं वो।
जब हम फ़ोन करते तब वो आ जाते।
हाँ हर चीज़ में कुछ भी रखते हैं, बुलाते हैं, मीटिंग में बुलाते हैं, हम भी जाते हैं, वो भी आते हैं, हमको जो ज़रूरत पड़ती है हम तब बुलाते हैं।
आपके वार्ड में कोई समस्या है जिसको लेकर आप बताना चाहेंगी, क्या समस्या है और क्या सुझाव है आपका अपनी नगर सेविका को लेकर?
अभी तो क्या है, पहला कोई इतना सब बहुत समस्या थी, मतलब बारिश आते तो पानी भरता था, बहुत दिक्कत होती थी। हर टाइम बारिश आएगा तो हम लोग को वही रहता था कि अभी सब इधर तो पानी ऑलरेडी भर जाता है। तो जब से वो नगर सेविका आई है, जब से अपना हो रहा है, जैसा अभी उन्होंने आश्वासन दिया है कि अभी पानी नहीं भरेगा, और काम भी अभी जैसा मेरा ये नल का पानी का काम नहीं हो रहा था, उन्होंने बीएमसी वाले ने बहुत मुझे दौड़ाया। तो ताई जैसे ताई आए जो नगर सेविका है, भोईर साहब है, उन्होंने भी मुझे हेल्प किया। वो बोल मतलब उन लोग जो मेरे को तकलीफ दे रहे थे, बोल रहे थे आज नहीं होएगा, कल होएगा, परसों होएगा, तो खुद वो भाऊ खुद से और नगर सेविका आके उन्होंने मेरे को सपोर्ट किया। उन्होंने बताया कि आप एक आश्वासन दिया कि तुम्हारा काम होगा, और फाइनली हम लोग का पानी का जो दिक्कत थी दो साल से हम लोग को, दस साल से, तो आज फाइनली हो गया। हम लोग को पानी नहीं आ रहा था तो उनके थ्रू से हम लोग को पानी का समस्या हमारी ख़त्म हो गई। जैसा अभी जैसा अपने दरवाजे में ये सब बराबर नहीं था तो उन्होंने लादीकरण करके दिया। जब अपन बोलते कोई प्रॉब्लम है अपने को तो ताई को फ़ोन करो तो वो बोलते नहीं नहीं हम हम लोग आते हैं, और उन्होंने जैसे अपन फ़ोन करते तो वो हाजिर हो जाते और अच्छे है करते हैं। और उन्होंने अच्छे काम किए तो हमें अच्छा है कि अगर अगर कुछ अच्छा काम हो रहा है तो हम लोग भी सोच रहे हैं कि उधर वही ताई फिर से अपनी जो नगर सेविका है तो आए, हम लोग को खुशी है। जो अपनी समस्या जैसे वो वो बोलते हैं महिला है तो महीने के लिए, महीना जो महिला के लिए तकलीफ है वो मुझे आके बोलो। उन्होंने एक शाखा भी रखा है महिला के, जैसा शनिचर का एक दिन रखा है, जो भी प्रॉब्लम है तो उधर जाके शेयर करो, उनको होता है तो उन्होंने करके ही देते, ना नहीं बोलते।
बिल्कुल जनप्रतिनिधि का काम ही होता है कि वो अपनी जनता की सुख दुख में शामिल हो, उनकी जो समस्या है उसे दूर करे। लेकिन यहाँ पर आपको दिखाना चाहेंगे कि आ, नल की समस्या से लोग परेशान थे, लेकिन आज उनको उनके नगर सेवक द्वारा उनकी समस्या हल की गई है। तो कहीं ना कहीं खुशी ज़रूर होती है लोगों में, क्योंकि अगर आपकी समस्या दूर हो जाए। और पानी दिखाना चाहेंगे यहाँ पर किस तरह से पानी है और कैसा पानी आता है इस वार्ड की जनता के लिए। ये जो पानी रखा हुआ है देख सकते हैं, काफ़ी जो है साफ़ सुथरा पानी है। चालू करने जिस तरीके से पानी की जरूर अगर हम बात करें तो पानी ऑलरेडी हमने देखा है कैसे नल से पानी यहाँ पर साफ़ सुथरा आ रहा है। कई वार्डों में हमने जायजा लिया तो वहाँ के जो लोगों की समस्या है वो सबसे मूल समस्या है पानी और साफ़ सफाई को लेकर। यहाँ भी समस्याएं हैं लेकिन उस पर निजात भी पाया गया है, क्योंकि यहाँ की जो नगर सेवक हैं, नगर सेविका हैं माधुरी भोईर, वो लगातार लोगों के बीच में रहती हैं और जनता का साफ तौर पर ये कहना है कि वो जो नगर सेविका है वो यहाँ पर आती रहती हैं, इसलिए हमारी समस्याएं दूर होती रहती हैं। उन्होंने लगातार लोगों के बीच में रहने का जो बीड़ा उठाया है उसको लेकर जन उनकी जनता जो है कहीं ना कहीं खुश है कि उन्होंने एक अच्छे नगर सेवक को चुना है जो उनकी समस्या, उनको समस्या से निजात दिला रहा है। दिखा देख किस तरह से काम चल रहा है, लादीकरण चल रहा है। हम पूरे वार्ड का जायजा ले रहे हैं और ऐसे में देखेंगे कि आपके यहाँ कोई समस्या है?
नहीं, समस्या नहीं है।
समस्या नहीं है। आपकी नगर सेविका बराबर काम कर रही हैं?
हाँ हाँ।
ये लोग काम कर रहे हैं। गलियों में भी देखेंगे कि यहाँ की गलियाँ, क्योंकि सबसे तंग गलियाँ जो होती हैं वहाँ पे लोग किस तरह से रहते हैं और उन लोगों से जानेंगे कि क्या-क्या समस्याएं हैं। सबसे मूल चीज आर्थिक राजधानी mumbai में लोगों का आशियाना होना बहुत ज़रूरी है और उसी आशियाना आपसे जानना चाहेंगे कि क्या-क्या समस्याएं हैं आपके वार्ड में।
इधर हम लोग को लाइट का समस्या है और पानी हम लोग को मतलब मेंबर नहीं है हम लोग, पानी का भी समस्या है।
मेंबर क्यों नहीं है? आप लोगों ने कभी नगर सेवक से कहा आपने?
बोला है नगर सेवक को, बोलता आएगा पाइपलाइन आएगा तभी आपको डाल के देंगे।
अच्छा, और क्या समस्या है?
हाँ।
पानी की समस्या, और क्या समस्या है?
और बारिश में गटर का पानी वो पूरा इधर हम लोग का घर में घुस जाते हैं।
अच्छा, उसके लिए क्या कुछ डिमांड करेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर आपने अपने दरवाजे के बाहर माधुरी भोईर का बोर्ड लगाया है, लगाया हुआ है, तो क्या लगता है कि माधुरी भोईर एक साल में कितना काम किए हैं आपके वार्ड में?
हाँ। अभी साल में तो मतलब किया है काम उसने, सब गली बिल्ली का काम किया, गटर का काम चालू ही है अभी, वो सब लादी बिठाने का काम चालू है, सब काम किया है।
बहुत काम बहुत काम। अभी आगे वो तो अभी कुछ नहीं कर सकते, अभी पानी वो ऊपर वाले को कोई तो कोई रोक नहीं सकते।
जी, क्या लगता है माधुरी भोईर परफेक्ट नगर सेविका हैं?
अच्छा। हाँ बरोबर है, बरोबर, ओके ओके।
बरोबर है।
नहीं ठीक।
कब देखा है आपने, वार्ड में आती हैं?
हाँ मैं हम लोग देखते हैं ना, हमारा काम करते हैं, हमारी समस्या हमारे सुनते सब।
बिल्कुल ऐसे ही तमाम लोग हैं और जिस तरीके से प्रतिक्रिया की अगर हम बात करें तो नगर सेवक के कामों से यहाँ के लोग खुश हैं, तो कहीं जो है लोगों की जो समस्या है उसको लेकर इनकी जो नगर सेविका ने आश्वासन दिया है कि जल्द ही इनकी जो समस्याएं हैं उससे इनको निजात मिलेगा। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होते हैं।
मेरे बेटे का नाम अनुराग अहीर है, सत्रह बरस का है वो। से डीएमडी नामक डुशीन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी नामक एक जानलेवा गंभीर बीमारी है। खान साहब की वजह से आज मेरा बच्चा ठीक हो रहा है और मैं साइंटिस्ट मुनीर खान का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ।
मेरे लिए फख्र की बात है कि अगर ये गॉड गिफ्ट है तो कि सारी दुनिया के 700 करोड़ लोगों में नेचर ने ये गिफ्ट मेरे को दिया, पेशेंट ठीक हो जाना चाहिए।
ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। जरा ध्यान दीजिए मैं जरा ध्यान दीजिए मैं हमारे साथ मौजूद हैं वार्ड क्रमांक 25 की शिवसेना नगर सेविका माधुरी योगेश भोईर जी। उनसे जानते हैं कि उनके वार्ड का तो जायजा हमने लिया है, वार्ड की जनता ने कई समस्याएं भी बताई हैं तो कई तारीफ़ें भी हैं, क्योंकि नगर सेविका 24 घंटे लोगों के बीच में उपलब्ध रहती हैं, ऐसा दावा उनकी वार्ड की जनता ने किया है। माधुरी जी, सबसे पहले तो आपके वार्ड की जब हमने जायजा लिया तो लोगों ने काफ़ी तारीफ़ की है कि आपके कामों को लेकर आप उनके बीच सुख दुख में सहभागी होती हैं, तो ये एक बड़ी उपलब्धि होती है एक जनप्रतिनिधि की। जानना चाहेंगे एक साल का रिपोर्ट कार्ड क्या है आपका?
सबसे पहले तो मैं आप सभी का यहाँ पे धन्यवाद देती हूँ। और एक साल में मतलब सबसे पहले तो मैं यही कहूँगी कि पाँच साल मेरे पति यहाँ पे पहले थे और उन्होंने इतना काम किया है पाँच साल, जिससे मैं खड़ी रही तो उसका जो बेनिफिट है वो मुझे मिला। सबसे पहले लोगों ने इसके लिए मुझे चुन के दिया क्योंकि मेरे पति ने यहाँ पे पाँच साल बहुत काम किया और इसकी वजह से अभी उनके साथ में रह के मैंने एक साल में सबसे बड़े तो मेरा सीसी रोड, उसके बाद मेरे ठाकुर विलेज में पाँच छः साल से हम लोग लगातार कोशिश कर रहे हैं और अभी जाके एक हमारा जो सबसे बड़ा था कि मिनी फायर स्टेशन हम बनाने का था और वो हमारा सपना है, वो अभी हमारा पूरा होने जा रहा है और ये हफ्ते में हमारे मेयर आके उसका उद्घाटन करने वाले हैं। ये सबसे पहले हमारा दोनों का सपना था कि ठाकुर विलेज में एक फायर स्टेशन होना ज़रूरी है और मेरे पति ने छः साल इससे मेहनत करके अभी ये छः साल, ये छः साल में उन्होंने एक फायर स्टेशन का यहाँ पे किया और सबसे बड़ा योगदान उसमें मेरे पति का ही है। और एक साल में आप देखेंगे तो मैंने अभी आपने तो पूरा मेरा वार्ड तो देख ही लिया है, सब मेरे पूरे वार्ड में ज़्यादा से ज़्यादा स्लम है, उसमें सब गटर का काम, नाली का काम वो तो चल ही रहा है, लेकिन मैंने अभी बीच में बहुत यहाँ पे तीन माले का अभी मैं आपने देखा स्कूल भी मैंने चालू किया है। और महिलाओं के लिए अभी मैंने तीस महिलाओं के लिए मैंने घरघंटी और सिलाई मशीन का वाटप किया है। और मेरा बचत गट भी इतना है, मेरा जानूपाड़ा एक विभाग है, एक समता नगर विभाग है, तो दोनों इसमें मेरे जो शाखा संगठक और ऊपर शाखा संगठक जो महिलाएँ हैं, उन्होंने लगभग सत्तर अस्सी, सत्तर अस्सी, दस दस जन का ग्रुप करके महिला बचत गट बनाया है। और मेरा हर संडे, हर सैटरडे और पूरे मतलब हफ्ते में मेरा आना जाना पूरे वार्ड में रहता है। और मैं, मेरे साथ में मेरे पति रहते हैं और दोनों जन हम लोग मिलके पूरे वार्ड में घूम के जिसका जिसका काम रहता है, कुछ भी रहने दो, हम दोनों जन साथ में मिलके काम करते हैं।
माधुरी जी, जनता ने भी यही कहा कि एक फ़ोन करो नगर सेवक हाजिर। ये टेक्निक क्या है कि आखिर जनता के बीच में जनता और एक जनप्रतिनिधि का समन्वय कैसे बन पाता है? क्योंकि कई बार हमने कई वार्डों का जायजा लिया जहां लोगों की शिकायत रहती है कि हमारे नगर सेवक आते नहीं हैं, हमारी समस्याएं सुनी नहीं जाती। यहाँ पर एक सालों में इतना काम किस प्रोसेस से शुरू किया माधुरी जी ने और किस तरह से जनता का कनेक्टिविटी बना हुआ है माधुरी के साथ?
मेरा यही है कि अगर हम लोग दूसरे को प्रेम देंगे तो दूसरा हम लोग को प्रेम देगा। और मेरा ऐसा है कि एक साल हुआ मेरी जनता है जो जितना उन्होंने मुझे प्यार दिया है, मुझे चुन के लिया, इसके लिए मुझे ऐसा कम मतलब ये होता है कि उनके लिए क्या करना चाहिए और क्या करना चाहिए। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि इनके लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए क्योंकि इन्होंने हमें चुन के दिया है। और ये सब एक साल में मैं सीखी हूँ, वो जो मेरे गुरु है वो मेरे पति ही है, क्योंकि मैं पाँच साल देख रही थी कि उनका काम क्या है क्या नहीं है। वो प्रभाग समिति अध्यक्ष भी हो चुके हैं, तो थोड़ी फार उनसे मुझे जानकारी थी। और एक साल में आपने देखा कि उनके साथ में रह के मैंने अभी सब सीख लिया है, थोड़ा थोड़ा अभी और सीखना भी है, लेकिन वो मुझे हर बार सहकार्य करते हैं और उनकी ही ये जो मुझे सिखाई हुई then है कि आज आपने देखा कि पूरे वार्ड में सब लोग मेरे साथ में है, ये सब उनका ही मेरे पीछे जो योगदान है वो मेरे पति का ही योगदान है।
आपके वार्ड में एक समस्या है सफाई को लेकर, माइनर नाला पूरी तरीके से चौकअप हो चुका है, जिसके लिए शायद भूमि पूजन भी आपने कर दिया है, उद्घाटन का नारियल भी फूट चुका है, आज ही किया है।
आज ही किया।
वो कब तक काम शुरू होगा? क्योंकि लोगों ने कहा कि कचरे ऐसे पड़े रहते हैं, उसको लेकर शिकायत है कि सफाई को लेकर थोड़ी सी समस्या है हमारे वार्ड में।
हाँ, तो सफाई के लिए अभी आज ही सुबह ही मैंने सब नारियल फोड़ के उद्घाटन किया है और आज से उसका काम भी चालू हुआ है। आपको मैं अभी फ़ोटो दिखा रही हूँ, वो तो होते ही रहेगा। और सफाई का तो हमारे रोज़ का रोज़ चालू रहता है, जितने भी लेबर है उतना सब काम रहते हैं। और हमारे जो मेरे जो पीए है गौतम गौतम करके, वो पूरे रोज़ सुबह उठ के पूरा कितना लेबर है, कितने क्या है, पूरे वार्ड घूम के कहाँ पे क्या है क्या नहीं है, पूरे वार्ड घूम के वो हमको रिपोर्ट देते हैं सुबह कि इधर ऐसा ऐसा है, यहाँ पे ऐसा है। फिर मेरे पति जाके देखते हैं और फिर हमारा ऐसा कामकाज का तरीका रहता है।
महिलाओं के लिए आपने महिला बजट के लिए कहा, महिलाओं के रोजगार के लिए घर घंटी सिलाई मशीन बांटी, महिला एजुकेशन के लिए क्या कुछ माधुरी की सोच में है कि महिलाओं को किस तरह से जागरूक और सशक्तिकरण किस तरह से करना चाहती है माधुरी?
मैंने युवा सेना जो मेरी है उनकी तरफ से मैंने मैं अभी बहुत बड़ा प्रोग्राम लेने वाली हूँ महिला सशक्तिकरण का, मतलब महिलाओं के लिए संरक्षण कैसे होना चाहिए वो उसमें रहेगा। और मेरा जो जानूपाड़े में शाखा है वहाँ पे मैं अभी क्लासेस चालू करने वाली हूँ। बारह बारह महिलाओं का गट लेके बीएमसी के तरफ से फ्री में कोर्स आते हैं, थर्टी फाइव कोर्स बीएमसी के तरफ से आते हैं। उसमें शिवण क्लास रहता है, कुकिंग क्लास रहता है या फिर अगरबत्ती बनाने का रहता है। तो बारह बारह जन का ग्रुप बना के वो लोग मेरे शाखे में फ्री में बीएमसी के लोग आके वो लोग सिखाते हैं और फिर बाद में बीएमसी का सर्टिफिकेट मिलता है। फिर वो लोग पार्लर रहेंगे या कुछ रहेंगे उसके यहाँ पे वो लोग काम कर सकते हैं। ये मैं महिलाओं के लिए करने वाली हूँ।
आज सबसे ज़्यादा स्ट्रीट लाइट की समस्या होती है और आपके वार्ड में कितनी स्ट्रीट लाइट अब तक लगाई गई है नगर सेवक फंड से?
नगर सेवक फंड से लगभग हमारे वार्ड में तो लगाई गई, सब जगह पे लगाई गई है, तो मुझे ल-, शायद लगता है कि फिफ्टी टू लगाए हुए हैं और जहाँ पे कमी है वहाँ पे हम लोग लगा देंगे।
पानी की समस्या को लेकर हर वार्ड में आज mumbai कर जो है पानी की समस्या से जूझने की तैयारी में है, क्योंकि गर्मी आने वाली है। आपके वार्ड में लोगों ने ये बताया कि आपके द्वारा वहाँ पर नगर नल का कनेक्शन मिला है, आज ही कुछ नलों का आपने उद्घाटन भी किया है, लेकिन पानी 24 घंटे है। कई जगह ऐसा भी देखा गया कि लोग नल खोल के छोड़ दिए हैं, पानी बह रहा है। एक तरफ जो जागरूक करने का जो बीड़ा है वो शायद लोगों को जागरूक करना पड़ेगा आपको। प्लास्टिक बंद पर माधुरी जी का क्या अभियान चल रहा है? प्लास्टिक बंद हो चुका है लोगों को, क्योंकि नाले और आपके जो गटर हैं वो पूरी तरीके से प्लास्टिक से ही चौकअप हैं, उनको किस तरह से जागरूक करेंगे?
नहीं, अभी मैंने तो पूरे वार्ड में ज-, मेरे हॉकर्स जो है उनको भी मैंने प्लास्टिक बंद का यही किया है, क्योंकि जो प्लास्टिक का जो थैली है वही बंद हो रहा है। और मैंने अभी ऐसा सोचा है कि हम लोग, मैं और मेरे पति, अभी हम लोग पूरे वार्ड में कपड़े का जो थैली है वो हम लोग हमारे नगर सेवक के इसमें से हम लोग अभी सब जगह पे बांटने वाले हैं। और उसका हम लोग अभी बोलेंगे कि मतलब प्लास्टिक बंद है तो सब लोग कपड़े का थैली यूज़ करो, और हम खुद हमारे यहाँ से हम लोग बांटने वाले हैं।
आने वाले समय में वार्ड को किस तरह से देखेंगे, अपने वार्ड को क्या स्वरूप देना चाहेंगे माधुरी जी?
आने वाले समय में मैं इतना ही करूँगी कि मेरे कार्यकाल में ये जो मेरा वार्ड नंबर 25 है उसको अवार्ड मिल सके और वो वार्ड नंबर 25 पहले नंबर पे आए, इतना मैं कोशिश ज़रूर करूँगी।
चलिए, हम भी यही कोशिश रखेंगे और शुभकामनाएं देंगे कि आपका वार्ड 270 सत्ताईस वार्डों में पहला नंबर हो, जहां स्वच्छ, स्वच्छता की बात करें, रोजगार की बात करें, महिला प्रशिक्षण की बात करें, तो ऐसे ही तमाम जो सवाल होते हैं हर नगर सेवक के वार्ड में। लेकिन एक साल का जो रिपोर्ट कार्ड है, माधुरी जी ने बताया कि रास्ते प्रमुख जो उद्देश्य था, रास्ते, लोगों का विकास। एक सवाल और बच गया मैं आपके, आपने कहा आपका स्लम इलाका सबसे ज़्यादा है, उनके डेवलपमेंट का क्या प्लान है?
उनके डेवलपमेंट का अभी ऐसा है कि हमारा डीपी अभी फाइनल होने जा रहा है, तो अभी एक महीने के बाद वो फाइनल होगा। और हमारे जो आमदार है प्रकाश सुर्वे, उनके माध्यम से और मेरे जो पति योगेश भोईर है उनके माध्यम से पाँच साल से पहले ही वो वहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वो वहाँ से यहाँ से नगर चुक नगर सेवक हो चुके हैं, तो उनके माध्यम से और प्रकाश सुर्वे अभी यहाँ के जो आमदार है वो दोनों जन अभी ऐसे ही सोच, मतलब उनका सब काम चालू है कि यहाँ पे डेवलपमेंट होके हमारे जो जानूपाड़ा विभाग है, जानूपाड़ा, पांडे नगर और वैभव नगर, वहाँ के लोगों को उनका डेवलपमेंट हो हो जाए, यही अभी काम हमारा बाकी है और ये हम लोग जल्द से जल्द कर देंगे।
चलिए, जल्द से जल्द होगा, शायद लोगों को एक अच्छा आशियाना मिलेगा। तो देखते हैं कि इसके पहले जो नगर सेवक थे उन्होंने क्या काम छोड़ा था, वर्तमान नगर सेवक का उनकी भी राय लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वार्ड क्रमांक 25 के माजी नगर सेवक, पूर्व नगर सेवक योगेश भोईर जी। उनसे जानते हैं कि आपकी धर्मपत्नी अभी जो है वर्तमान नगर सेवक हैं, उन्होंने हर काम का श्रेय आप पर छोड़ा है कि योगेश जी का मार्गदर्शन है, इसलिए एक सालों में विकास कार्य के नाम पर किस तरह से काम हुआ है वार्ड में।
अ, सबसे पहले तो मैं माधुरी ताई का धन्यवाद दूंगा। अभी उन्होंने जैसे कहा कि ये हमारे पति का श्रेय है, तो हर एक सक्सेसफुल लेडी के पीछे एक हस्बैंड का हाथ होता है और एक सक्सेसफुल हस्बैंड के पीछे एक लेडीज़ का हाथ होता है। तो सबसे पहले मैं माधुरी ताई का यहाँ पे शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। भले ही वो हमारी धर्मपत्नी है, जब हम प्रभाग में घूमते हैं, वार्ड में घूमते हैं, तो वो एक नगर सेवक की हैसियत से घूमते हैं, लेकिन उनका जो तौर तरीका है लोगों से मिलना, मिल के जुलना, ये करना, लोगों के बीच में सीधा जाके उनसे हाल चाल पूछना, उनकी क्या समस्या पूछना, तो ये घरगुती मामला ऐसा लगता है। लोगों को ऐसे लगते हैं कि ये हमारी नगर सेविका नहीं है, ये हमारी छोटी बेटी है, छोटी बहन है, हमारे घर का कोई सदस्य है, इसीलिए लोग उनको चाहते हैं। इसके पहले पाँच साल में था यहाँ पे, लोगों से यही सब तौर तरीका करते रहा। काम तो होते ही रहते, जो नगर सेवक बनता है, चाहे वो पढ़ा लिखा हो चाहे वो पढ़ा लिखा ना हो, काम तो होते ही रहते, उनके इंजीनियर सब बताते। लेकिन उसके अलावा तुम कितना फंड बाहर से लाते हो, रोड्स के लिए कितने लाते हो, सेवर के लिए कितना लाते हो, एसडब्ल्यूडी के लिए कितने लाते हो, लोगों की समस्या एग्जैक्ट क्या है, उसके लिए पाँच साल में नियोजन आप क्या करोगे, रोड पाँच साल में कितने आपके बनने चाहिए, गार्डन का आप क्या डेवलपमेंट करते हो, यहाँ पे किसकी ज़्यादा सुविधा होनी चाहिए, पानी का क्या है, ये सारे के सारा मुआयना ये करने के बाद अगर वो अच्छी तरह से पढ़ाई कर सके तो मुझे लगता है वो एक सक्षम नगर सेवक के रूप में हो सकते हैं।
अगर आपकी पत्नी का रिपोर्ट कार्ड बनाना हो तो प्रमुख मुद्दे क्या-क्या रखेंगे, एक साल में क्या-क्या विकास कार्य किया है आपके द्वारा और आपकी पत्नी द्वारा?
अभी तो मैं ये आपके चैनल के थ्रू उनको बता रहा हूँ, लेकिन आ, मैं कभी उनकी बड़ाई घर पे कर, कभी करता नहीं हूँ। उनको कभी ऐसा दिखने नहीं देता हूँ कि तुम्हारा ये काम बहुत अच्छा हो रहा है, ये हो रहा है। जहाँ पे कमी है वहाँ पे ये होनी चाहिए। जब कान में हवा और सर में ये चली जाती है पैर के नीचे, तो आदमी हवा में उड़ना चालू हो जाता है। भगवान की दया से अभी तक तो ऐसा नहीं है। नगर सेविका अपने नगर सेवक के रूप में ही है। घर में जब रहती है तो एक हाउस होल्ड की तरफ से सब काम करती है। सुबह उठ के मुझे चाय नाश्ता पानी से लेके फिर बच्चे को स्कूल में छोड़ने के बाद अपने वार्ड में काम करती है, तो हमारे से ज़्यादा वो काम करती है, ऐसा मुझे लगता है। आने वाले समय में आ, मेरे इस वार्ड के तरीके ये मुद्दा रहेगा। अभी वाटर गटर मीटर और ये छोटी छोटी कामें ये सब तो नगर सेविका कर ही रही है अपने अपने तरीके से। लेकिन आपने देखा कि 19 सितंबर 2017 को एक मैंने यहाँ पे आ, स्कूल का एक निर्माण किया, उसके लिए पाँच साल से मैं पीछे लगा था। उसका ओपनिंग भले ही मेरे कार्यकाल में नहीं हुआ, लेकिन मेरे पत्नी के कार्यकाल में हुआ, इसकी खुशी है। महा महाडेश्वर साहब महापौर महोदय।
शायद जो सपना आपने देखा था, जिसकी शुरुआत आपने की थी, वो सपना अब पत्नी के कार्यकाल में पूरा हो रहा है।
देखिए, ऐसा है कि बाप जो सपना देखता है शायद बेटे के रूप में नहीं होता, लेकिन पोते के रूप में हो जाता है। तो उस वक्त मेरे पास सिर्फ है ना, मैं बीएमसी के पीछे दौड़ ही रहा था, ये काम वो काम। आपको भी पता है कि प्रशासकीय और शासकीय इसमें कितनी देर होती है, तो उस चीज़ में दौड़ रहा था। लेकिन खुशी इस बात की है कि हमने कुछ है ना समाज के लिए किया है। अभी वहाँ पे नो डोनेशन फ्री एडमिशन, ये मेरा काम है। वहाँ पे पहले साल में सितंबर में जब चालू हुआ तभी थर्टी फाइव बच्चे लोग थे, अभी उसकी संख्या बढ़ गई है। अभी फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास तक स्कूल चला जा रहा है। और यहाँ पे जो फायर स्टेशन का निर्माण की बात करें तो मेरा सपना था कि ये फुल फ्लेज फायर स्टेशन यहाँ पे होना चाहिए, लेकिन फुल फ्लेज फायर स्टेशन के लिए चार से पाँच साल और चले जाएंगे, फिर एम ए म्यूनसिपल आर्किटेक्ट और उसके सब प्लान ये वो सब करते करते, तो मेरे दिमाग में ये चीज़ आई कि अगर फायर स्टेशन बनने के लिए समय जा रहा है तो क्यों ना हो कि एक छोटा मिनी फायर स्टेशन की यहाँ पे गाड़ी एक लगे प्राथमिक सुविधा के नाम पे, कि अगर फायर बड़ी लगती है तो छोटी सुविधा के लिए छोटी ये काम कर सकती है।
क्योंकि आज mumbai में सबसे ज़्यादा घटनाएं आग की घटती जा रही हैं, ऐसे में वार्ड में फायर स्टेशन होना और आग के लिए कोई योजना बनाना बहुत ज़रूरी है।
आ, आपका कहना सही है कि फायर योजना बनना ज़रूरी है, लेकिन जो यहाँ पे ट्रैफिक की समस्या है उस वजह से फायर का यहाँ पे है ना एक डिसएडवांटेज होने लगा है कि ट्रैफिक की समस्या। मुझे तो ये लगता है कि पुणे बिना आप साइड में जाओगे फॉरेन कंट्री में तो बस के लिए अलग रूट है, फायर के लिए अलग रूट है, हर रूट अलग अलग है। शायद वो अगर बम्बई में ऐसे कुछ इमरजेंसी सुविधा है जैसे एम्बुलेंस है, फायर है या फिर बस वालों के लिए सुविधा है, ये अलग अगर कर दी जाए, उनके लिए रूट अलग बना दी जाए तो फायर सुविधा फटाफट हो सकती है।
योगेश जी, आप लगातार काम करने के लिए जुझारपन रहता है, आप हमेशा तैयार रहते हो, लेकिन कई बार ऐसी होती है काम को लेकर समस्याएं आती हैं। इन एक सालों में काम करते समय किस तरह की समस्याएं आई हैं?
चाहे वो फंड की बात करें, चाहे लोकल लोगों के सपोर्ट की बात करें।
आ, सर सर ऐसा है कि समस्या जब तक दिन भर में चालू नहीं होती तब तक मुझे नींद भी नहीं आती है। जब कहीं बाहर हम लोग जाते हैं और फ़ोन किसी का नहीं आता तो मुझे ऐसा लगता है कि आ, मैंने कुछ काम किया ही नहीं। तो दिन भर में दस पचास समस्या आनी ही चाहिए और समस्या तो होती रहती है और समस्या को हम लोग चैलेंज के रूप में लेने चाहिए। अगर आप लोक प्रतिनिधि है, लोगों ने आपको चुन के दे दी है तो वो एक चैलेंज होता है। बहुत सारी होती है, अपोजिशन के पास से भी होती है बहुत ऐसी घटनाएँ जो हम लोग को बहुत दिक्कत होती है, लेकिन हम लोग उसको चैलेंज के तौर पे लेते हैं। अगर वो क, ये करते हैं उसके पहले हमारा ये जल्दी काम होना चाहिए, फंड कैसे सैंक्शन होना चाहिए, कहाँ से लाना चाहिए, या फिर उनकी नाक कहाँ पे दबनी चाहिए। और रही लोगों का सवाल है तो आप चौबीसवें घंटे के बाद पच्चीसवां घंटा भी लोगों को दे देंगे ना तो भी वो लोग आ जाएंगे, उनकी समस्या कभी ख़त्म नहीं होगी। लेकिन जितना हो सके उतना उनकी समस्या कंप्लीट करने के लिए हम दोनों नगर सेवक, दोनों मतलब एक वोट में दो नगर सेवक मिले, हम माजी है और वो आजी है, तो दोनों हम लोग दौड़ते रहते हैं। कभी वो वार्ड में रहेंगे तो मैं नहीं जाता हूँ और मैं जाता हूँ तो वो नहीं जाते, और बाकी के वक्त तो हम लोग साथ में डिस्कशन करते रहते कहाँ पे क्या होना चाहिए। तो ये दोनों तरफ से हम लोग ये वार्ड की समस्या के लिए हम लोग
भूमि पूजन भी आज आपने स्वच्छता के लिए किया है, नाले की सफाई के लिए, कब तक काम शुरू होगा?
आ, सर काम तो चालू हो गया उसका, आज से ही चालू हो गया। मैं तो ये इसके ऊपर मैं बताना चाहता हूँ कि भूमि पूजन और ये तो सब मतलब एक ऐसी दिखावटी बातें है मेरे ख्याल से, लेकिन लोगों को भी ये जानकारी होनी चाहिए कि ये कौन कर रहा है। बहुत बतर वक्त ऐसा हो जाता है कि हम लोग शायद उस चीज़ पे छोटी समझ के है ना जाते नहीं है, और अपोजिशन वाले दो चार पांच लड़के लोग ऐसे खड़े रहते, सेल्फी निकाल दिए और हमारे निधि से या हमारे सो एंड सो इससे लोक प्रतिनिधि से हम लोग काम कर रहे हैं, तो इसके लिए हम लोग वहाँ पे जाते हैं। लेकिन मेरा इस प्रशासन को ये सुझाव है कि आप लोग जो ये बारिश के पहले साफ सफाई करते हैं, बारिश के पहले सिक्सटी परसेंट, बारिश में ट्वेंटी परसेंट, बारिश के बाद ट्वेंटी परसेंट, ऐसे हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए, वैसी होती नहीं है। ये कंपलसरी होनी चाहिए हर एक वार्ड में, बारिश में कंपलसरी ट्वेंटी परसेंट उनके लेबर होनी चाहिए, बारिश के बाद भी होनी चाहिए। अगर बारिश के बाद उतना ट्वेंटी परसेंट होती है तो इतना ये जमा कचरा और ये होगा नहीं। देखिए ये स्लम है, आप कितना भी अवेयरनेस रखो फिर भी इनकी है ना ये आदत ही है कि कचरा वो इसमें नाले में ही डालेंगे, तो इनकी आदत सुधारना भी ज़रूरी है। हम लोग प्रयास कर रहे हैं, हम लोग बाकायदा उनको जाके अवेयरनेस कर रहे हैं, लेकिन अगर नहीं करते हैं फिर भी हमारी जिम्मेदारी है कि ये प्रशासन के माध्यम से ये कचरा और नाले सफाई होनी चाहिए।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। लेकिन कहीं ना कहीं वार्ड क्रमांक 25 की अगर हम बात करें तो जनता के बीच में 24 घंटे उपलब्ध रहते हैं योगेश भोईर और माधुरी भोईर। ये लोग कह रहे हैं, हम नहीं। और जिस तरीके से तीसरी आंख कही जाती है कैमरा, और कैमरे के माध्यम से हमने इनके वार्ड का पूरा जायजा लिया, तो आप भी देख सकते हैं किस तरह से इनका वार्ड है और जिस तरह से यहाँ की नगर सेविका का संकल्प है, एक तरह से कहें कि वार्ड 25 नंबर एक वार्ड हो आने वाले समय में। तो देखने वाली बात यह होगी कि अभी चार साल बाकी हैं, एक साल तो हो चुका है, चार साल में क्या कुछ और विकास यहाँ पर होता है। कैमरामैन सदानंद शेट्टी के साथ Pradeep Sharma, in 24 news, Mumbai.